हेलो दोस्तों, नए साल की आपको बहुत बहुत बधाइयाँ। और इस नए साल में SG foodworld की किचन में बन रहा है gajar ka halwa. तो आइए इसी से मुंह मीठा करते हैं नए वर्ष पे। बहुत ही Simple तरीके से आज हम बनाएंगे gajar ka halwa, जो कि टेस्टी ही नहीं हेल्दी भी बहुत है और इसे स्टोर भी कर सकते हैं बहुत दिनों तक। तो इस recipe की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों SG foodworld को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए बिना किसी देरी के बनाते हैं gajar ka halwa. यहाँ मैंने 1 किलो गाजर ली है जिसे अच्छे से छील के धो लिया है और ये आपको आगे से कटिंग कर देनी है, पीछे से नहीं। ये लाल गाजर है और विंटर के मौसम में ये आसानी से मिल जाएगी आपको। और अब ग्रेट कर लेंगे, कद्दूकश करना है हमें इसको। अच्छे से धोने के बाद ही इसे ग्रेट करें, बाद में इसे नहीं धोना है क्योंकि बारीक कद्दूकस से करेंगे तो और जल्दी ये अच्छे से पक जाएगी। ये जो एक्स्ट्रा हेड है ये फेंक देंगे। कद्दूकश हो चुकी हैं गाजरें, देखिए कितनी बारीक और बढ़िया हो गई हैं। अब एक कढ़ाई लेंगे, मैंने यहाँ पे आयरन की कढ़ाई ली है, आप कोई भी भारी तले की कढ़ाई ले सकते हैं। अब जो गाजर कद्दूकश की थी वो इसमें ऐड कर देंगे थोड़ी सी। एक बारी मैं इसलिए ऐड नहीं कर रही क्योंकि जो मेरी कढ़ाई है वो इतनी गहरी नहीं है। अब दूसरी तरफ एक पतीले में दूध बॉईल करने रख देंगे। यहाँ मैंने 1 लीटर दूध लिया है। दूध बॉईल हो रहा है, साथ के साथ थोड़ा सा दूध जो है हम गाजर में ऐड कर देंगे malai के साथ। यहाँ पे फुल क्रीम दूध लेना है, उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आपका अगर बर्तन गहरा है तो आप दूध और गाजर एक साथ भी बॉईल कर सकते हैं। देखिए गाजर थोड़ी सी दब गई है, मैं बाकी सारी गाजर अब इसमें ऐड कर रही हूँ। यहाँ पे 1 किलो गाजर ली है मैंने। मीडियम से हाई फ्लेम पर अच्छे से गाजर को पकाएंगे दूध में। गाजर को कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे, जैसे मैं आपको करके दिखा रही हूँ, बिल्कुल तले से, ताकि दूध और गाजर तले पे लगे ना। और दूसरी साइड जो हमारा दूध कर रहा है उसमें 4-5 strands ऑफ केसर हम ऐड कर देंगे। केसर बहुत ही फ़ायदा करता है और कलर भी बहुत अच्छा आएगा गाजर के हलवे में। गाजर सॉफ्ट होनी शुरू हो गई है, अच्छे से पकनी शुरू हो गई है दूध में। ये gajar ka halwa बहुत जल्दी बनता है क्योंकि एक साइड हमारी गाजर पक रही है और दूसरी साइड दूध। अब जो दूध बॉईल हो रहा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे बाकी सारा। मैंने दूध और गाजर एक ही बारी में स्टार्टिंग में ही इसलिए ऐड नहीं की थी क्योंकि हिलाना मुश्किल हो जाता है, स्टर करना मुश्किल हो जाता है। अब इस समय दूध डालने के बाद पकाने में हमें आसानी हो जाएगी और हिलाना भी आसान हो जाएगा। फ्लेम को लो कर देंगे और जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं वो रेडी कर लेंगे। मैंने यहाँ पे 15 से 20 बादाम लिए हैं, उसे ऐसे कटिंग कर लेंगे लंबी शेप में।
और जो काजू हैं उसे टुकड़ों में काट लेंगे, वो भी पंद्रह बीस लिए हैं मैंने यहाँ पे। गाजर को दूध में पकते हुए पंद्रह मिनट हो चुके हैं और देखिए पूरा जो दूध है वो एब्जॉर्ब कर लिया है गाजर ने। अभी भी अच्छे से हिलाएंगे और इस समय फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखें। देखिए अभी इसको ऐसे चेक करना है कि इसमें दूध है या नहीं है। अभी भी थोड़ा सा दूध रह गया है, इसको अच्छे से स्टर करते रहेंगे, अच्छे से स्टर करेंगे और देखिए जो गाजर है सॉफ्ट हो गई है। दो से तीन मिनट में इसमें डालेंगे चीनी। मैंने यहाँ पे 200 ग्राम चीनी ली है। एक किलो गाजर में 200 ग्राम बहुत है चीनी। अगर दूध का हलवा बना रहे हैं आप अपने हिसाब से चीनी की क्वांटिटी बढ़ा या कम कर सकते हैं, पर टेस्ट कर लें और चीनी डालने से पहले। अच्छे से मिक्स करते रहेंगे और फ्लेम को लो ही रखेंगे। अब पाँच मिनट बाद इसमें ऐड कर देंगे ड्राई फ्रूट्स। मैं यहाँ पे काजू और बादाम डालूंगी। आप इसमें मन चाहे और कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, जैसे कि किशमिश, पिस्ता। अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से स्टर करते रहेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे घी। 200 ग्राम Melted घी लेना है और Melted नहीं है तो 100 ग्राम बहुत है इसमें घी। जब चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें घी ऐड कर देंगे और उसे भी अच्छे से मिला लेंगे। बहुत ही बढ़िया खुशबू आनी शुरू हो गई है और बहुत ही ज़बरदस्त भूख लग रही है इस हलवे को देखकर। पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर इसे अच्छे से भूनेंगे और हलवा बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। Gajar ka halwa बहुत आसानी से बन जाएगा इस recipe के साथ और बहुत ही टेस्टी बनेगा। इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए gajar ka halwa और मेरे साथ शेयर कीजिए फीडबैक्स एंड कमेंट्स। मैं मिलूंगी ऐसी ही और मज़ेदार recipe के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.